हेलो इश्रेंट्स वेलकम टू पाइमाथ और मैं हूं नवीन गुप्ता तो चली शुरू करते हैं आज का लेक्चर आज की लेक्चर में हम देखने वाले हैं पहला कुश्चन वन प्लस कॉट स्कॉर अलफा इस इकॉल टू कॉसिक अलफा यह प्रूब करना हमें तो चली कैसे कि इस कॉश्चन को देखते हैं देखें सबसे पहले हमें यहाँ पर लगाने हैं identity that is one plus cot square alpha is equal to cosec square alpha यह पता कि ऐसे identity होती है यहां से हम cot square alpha की value find कर सकते हैं which will be cosec square alpha minus one तो चली लिखते हैं left-hand side left-hand side में हमारे पास है one plus cot square alpha upon on one plus preserve स्क्वायर सक्वायR lite- 1 आप देखिए किसहां इस तरीक इसमें हम वैलो ठाउट kरेंगे तो हम cart 2 के जहें और पर रखने յाले हैं कॉसिक स्क्वायरलफा-1 तो टroat नुमुके अउन फार्मा लगा सकते हैं a square minus b square का जो क्यों होता है a minus b into a plus b तो जब यह formula हो अप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा numerator में देखे 1 plus कॉसेक alpha minus 1 okay into में 1 plus या कॉसेक alpha plus 1 ठीक वो एक ही बात है और upon में हुमारे पाद लिखा हुआ है कॉसेक alpha plus 1 या 1 plus कॉसेक alpha अब यह दो नोटर हुमारे होगे cancel out जो बच्चा है उसको note कर लेते हैं which is 1 plus कॉसेक alpha okay it should be कॉसेक so कॉसेक alpha minus 1 1 से 1 cancel out so it will be कॉसेक alpha जो की है हमारा right hand side okay तो अगर आप सही से identity apply करते हैं सही identity यहाँ पर जो required है apply करेंगे तो उस case में इसका answer आपको सही मिल जाना है okay I hope question अच्छा से clear हो गया होगा चले देखते हैं अगला question देखें next question के लिए I am going to pick up very important question जो तुहां 20 में पूछा गया था जो last question था वो भी 20 में ही आया है ठीक एसी वसी में तो देखते हैं अगला question second है prove that 1 plus tan a upon 2 sign है okay plus 1 plus cot a upon 2 cos है और हमें prove करना इसको equal to cos a plus second चले आगे देखें कैसे इसको करेंगे हम लोग write down the left hand side first so left hand side is 1 plus tan a upon 2 sign a plus 1 plus cot a upon 2 cos a अब जब इस type का question आया है आपको कुछ idea नहीं कि क्या क्या जा है तो हमेशा यह करिए कि जो tan cot दिया है उसको sin cos में convert कर लिजे तो यहाँ पर हम जो ओपर tan लिखा इसको लिखेंगे sin a by cos है और ऐसे ही जो दूसरा step है उसमें हम लिखेंगे cot को cos by sin a okay, so upon में हमारे पास 2 cos से आ जाएगा, take the lcm, so cos a plus sin a और denominator में जो lcm हमने लिया है वो upon में आ जाएगा, so that will become 2 sin a cos a okay, ऐसे ही second step में आप देखेंगे यहाँ पर आपका sin a plus cos a उपर आ गया और lcm में, जो sin a आया lcm नेने पर वो नीचे आ गया, so it will become 2 sin a cos a okay, तो इसके बाद में आपको यह करना है कि अब दोनों में देखें, दोनों टर्म जो हमारे same ही आ रहा है okay, तो हम क्या कर सकते हैं, lcm लेकर रखेंगे, उनको एक साथ लिख सकते हैं, which is 2 sin a cos से, और उपर भी 2 cos से भी आ रहा है और 2 sin a भी आ रहा है, तो 2 common कर लेते हैं, तो cos से plus sin a बचा के बाद, अब 2 से 2 हो गया, cancel out, now, दोनों टर्म को अलग लग कर लिजे, cos a upon sin a cos है, plus sin a upon sin a cos है, तो आप देखेंगे, cos से cos अपर cancel out हो गया, यह term, और यहाँ पर sin से sin cancel out, तो 1 upon sin a बचा, जिसको हम directly लिख सकते हैं, cos से के, और 1 upon cos बचा, which is, which can be written as second, तो यह हमारा है, RHS, यानि right hand side, I hope question आपको clear हो गया होगा, अच्छे से, बढ़ते हैं, अगले question पे, देखेंगे, लास्ट वीडियो में हम लोगे 3 question कवर किये थे, इसमें अभी हमने 2 question कवर कर लिए हैं, तो this was the 5th question, अब जो अगला question हमारा होने वाला है, that is going to be the 6th question, अब देखें, 6th question काउन सा है हमारे पास, 6th question जो हम यहाँ पे pick कर रहे हैं, यह 23 में पूछा गया था, okay, this is the question number 6, prove that, 1 plus sec a upon sec a is equal to sin square a upon 1 minus cos a, चलिए, कैसे करेंगे इस question को देखते हैं, this was asked in CBSC 2023 paper, okay, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान देंगे हम लोग, क्योंकि 25 में पूछा रखता है, चलिए, left hand side रिखते हैं, which is, 1 plus sec a upon sec a, जैसा कि last question में बताया था, आप क्या करना है, कि इनको convert कर लेना है sign cos में, तो obviously sec को directly sign में तो ले जा नहीं सकते हैं, हम क्या करेंगे, इसे cos में convert करेंगे, तो 1 plus 1 upon cos से, और 1 upon cos से इधर आ गया, now, take the LCM, तो उपर आ जाएगा cos a plus 1, और upon में आ गया cos से, ऐसे इधर आ गया 1 by cos से, cos से cos cancel out, हमारे पास सिर्फ बच रहा है cos a plus 1 या 1 plus cos से, अब यहां से 2 method हैं, या तो आप यहीं से सीधे RHS ले आएए, या इसको equation first जालके, right hand side को solve करके, उसे भी हम RHS prove कर सकते हैं, तो अभी यहां पर जो method में बता रहा हूँ, कि इसी से directly RHS कैसे लाएंगे, तो देखे, upon में यहां पर क्या बचा है, जब कुछ नहीं तो 1 लिखेंगे आपे, आपको यहां करना है, इसमें उपर नीचे 1 minus cos A से multiply करना है, जिससे कि उपर जो है identity बन जाए, that is sin square A plus cos square A is equal to 1 होता है, तो वहां से हम 1 minus cos square A निकाल सकते हैं, sin square के equal, तो यहां पर A plus B, A minus B, which is 1 minus cos square A, A square minus B square होता है, और यह बन गए identity हमारी, which is sin square A upon 1 minus cos है, और यही है RHS, right hand side, तो अगर आपने question एक से दो बार इसको कर रखा है, तो इजली इस question को आप solve कर सकते हैं, कोई बहुत ही typical question नहीं है, बढ़ते हैं अगले question पर, question number 7, question number 7 is, prove that tan A upon 1 plus से के minus tan A upon 1 minus से के और इसको लाना है 2 cos से के एक एक एककोल, this question was asked in CVSC 2019 and 23, ये दो बार आचुका है question, important है, देखते हैं question कैसे होगा, first of all we will write down the left hand side, यहां भी हम sine cos में convert कर सकते हैं, बढ़ उससे easy way भी यहां पर एक है, उसको हम ज्यान देते हैं, अगर हम दोनों step से tan common कर लें, तो हमारे पास आ जायाएगा, 1 upon 1 plus से के, minus 1 upon 1 minus से के, okay, now just take the LCM, तो जब LCM लेंगे, तो हमारे पास क्या जायाएगा, ओपर 1 minus से के, minus, यह multiply होने पे, minus का 1 minus से के हो जायेगा, minus से multiply होने पे, और upon में हमारे पास आ गया, 1 plus से के, into 1 minus से के, now, आप देखेंगे कि, 1 से 1 कैंसल आउट हो रहा है, बाकी टर्म हमारे पास वैसे ही लिख देते हैं, 10 है, minus से के, minus से के is going to be minus 2 से के, और नीचे का टर्म आ गया, 1 minus से के स्क्वायर है, अब यहाँ पर एक चीज, देखें, यहाँ minus का 2 से के है, नीचे 1 minus 1 से के स्क्वायर है, 1 minus से के स्क्वायर है, डिरेक्टली कोई फार्मूला नहीं है, क्योंकि जो इडेंटिटी है, which is, 1 plus 10 स्क्वायर है, is equal to से क्वायर है, तो मतलब यहाँ से बनेगा, से क्वायर है, minus 1 is equal to 10 स्क्वायर है, तो अब minus को इसमें adjust कर लिजे, तो it will be, यहाँ denominator से minus common कर लिजे, ऐसे भी कह सकते हैं, तो 2 से के, अपॉन से क्वायर है, माइनस 1, ठीक है, तो आप देखेंगे कि, जो नीचे का टर्म हो, सीधा identity बन रही है, विच इस 10 स्क्वायर है, तो 10 एंटू 2 से के, और अपॉन में 10 स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर से 10 कैंसल कर दीजे, अब जो बचे हुए टर्म है, उनको convert कर लेते हैं, साइन कॉस में, तो जो 2 से के है, इस इस 1 अपॉन कॉस से, जो टैन है, इस साइन अपॉन कॉस है, कॉस से कॉस हमारा चला गया, यह आ गया, 2 कॉस से के, 1 अपॉन साइन इस कॉस से, तो 2 कॉस से के, विच इस रहेचेस, तो आई होब आपको कॉस्चन क्लियर हो गया होगा अच्छे से, देखे, आइडेंटी बेस्ट कॉस्चन जो है, हर विडियो में मेरा यह मोटिफ रहेगा, कि 4 से 5 कॉस्चन आपको दिये जाए, योगि बहुत लंबा विडियो ना हो, ऐसा बोरिंग ना हो जाए, ठीक है, उतने कॉस्चन आपको दिये जाए, एक लेक्चर में, जिसको आप एक बार बैठ करके, वन गो में सॉल्व कर लें, तो अगर आपको ज्यादा लेक्चर्स देखने हैं, तो उसकी पूरी प्लेलिश्ट में बना रहा हूं, तो आप वहां से कॉस्चन को पिक कर सकते हैं, आपको उस प्लेलिश्ट में मिल रहाएंगे, और आगे सॉल्व करते जाएए, तो आई होब जितने कॉस्चन बतायागे हैं, वो क्लियर हो गया होंगे, एक कॉस्चन और देख लेते हैं, फिर उसको बाकी कॉस्चन अगले वीडियो मिले जाएंगे, ठीक, चलिए, कॉस्चन रूमर एट, कॉस्चन रूमर एट यहां पर हम पिक करते हैं, that is, टुरवारम 23 का यह भी कॉस्चन आया हुआ है, च्योंकि बहुत सारे पेपर्स बनते हैं एक साथ में, ठीक है, तो यहां पर हम जो कॉस्चन ले रहे हैं, ये भी 23 का ही है ठीक है तो if sin theta plus cos theta is equal to p and sec theta plus cos sec theta is equal to q okay then prove that q into p square minus 1 is equal to 2p okay देखें इस type की question को solve करते हैं कि हम हमेशा उस side से value को पकरें जिसे जाधा term दिये गये होंगे इसे lhs equal to rhs लाना है तो हमें देखा कि left hand side में obviously जाहर term दिये गए है तो इससे rhs लाना easy है just write down the left hand side which is q into p square minus 1 और चले value रख लेते हैं q की value हो गई sec theta plus cos theta p square p square is sin theta plus cos theta का whole square और minus 1 okay sec theta को हम लिए सकते हैं 1 upon sin sorry 1 upon cos theta and cos is going to be 1 upon sin अब जो bracket के अंदर लिखा है sin theta plus cos theta का whole square जो इसको to expand करते हैं it is sin square theta plus cos square theta और plus two sin theta cos theta और bracket के बाहर just this में जो है इस bracket के बाहर minus 1 लिखा हुआ है तो वो लिख देते हैं now आप क्या करिए जो बाहर वाले term लिखा है उसमें LC में रहते हैं we are going to get sin theta plus cos theta sorry यहाँ पर into में आ जाएगा sin theta into cos theta और उपर में हमारे पास sin plus cos आ गया ठीक है अगले bracket में sin square plus cos square which is the identity यह हो जाएगा 1 यहाँ पर 1 लिख दिया हमने plus 2 sin theta cos theta और minus 1 अब देखिए जो यह 1 है 1 cancel out sin theta plus cos theta upon में sin theta cos theta into में आ गया 2 sin theta cos theta now sin theta cos theta का आप cancel कर लिजे जो बसता है 2 और sin plus cos जो है that is P so it's 2P which is right hand side okay तो यह जो वीडियो था हमारा that was mainly dedicated to 2023 PYQs okay आने हाले lectures में हम लोग और जो years है उनके PYQs को discuss करेंगे ठीक है जो question important और बनते हैं इस साल के लिए उनको हम दिसक्स करने वालने है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के और सब्सक्राइब कर दीजे साथी साथ अपने दोस्तों को शेर करना मत भूलिएगा thank you for being here